Hello friends, Gyan- Videos में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ब्लड एक कनेक्टिंग टिश्यू है जो हमारी पूरी बॉडी को कनेक्ट करके रखता है, इसलिए ब्लड यानी खून हमारे शरीर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और अगर हमारे शरीर में खून की कमी हो जाती है तो इससे कई गंभीर रोग हो सकते हैं। तो आज के इस video में हम डिस्कस करेंगे कि शरीर में खून की कमी हो तो क्या सिम्टम्स यानी लक्षण हमें नजर आते हैं। अगर आपको हमेशा ही बहुत ज्यादा थकान, सुस्ती, आलस महसूस होता हो तो ये अनीमिया के लक्षण हैं। शरीर में एनर्जी ना होना, पूरी तरह से किसी भी काम में फोकस न कर पाना, ये सब बातें दर्शाती हैं कि आपके शरीर में खून की कमी हो गई है। दोस्तों, पूरा दिन आप काम करके थक गए हों पर फिर भी आपको रात को नींद न आती हो या फिर नींद टूट टूट कर आती है तो ये खून की कमी का लक्षण है। अगर आपके नाखून बहुत जल्दी जल्दी टूट जाते हैं या बहुत ही रूखे हों या फिर उनमें क्रैक्स आ जाते हैं तो आप समझ जाएं आपके शरीर में खून की कमी है। दोस्तों, आप रात भर जागते हैं या रात को बहुत लेट से सोते हैं तो इससे डार्क सर्कल की प्रॉब्लम हो जाती है। पर अगर भरपूर नींद लेने के बाद या समय पर सोने के बाद भी आपको डार्क सर्कल्स हो जाते हैं तो ये खून की कमी का लक्षण होता है। वैसे तो आंखें ज्यादातर पीली जॉन्डिस यानी पीलिया में होती हैं, पर जब शरीर में खून की कमी हो जाती है तो आपकी आईज में पीलापन दिखने लगेगा या तो आईज बिल्कुल वाइट दिखने लगती हैं। यदि आपके बाल लगातार झड़ रहे हों या बालों में बहुत ज्यादा रूखापन हो तो इसे भी आप नजरअंदाज न करें, ये भी अनीमिया का लक्षण है। अगर आप थोड़ा सा भी काम करते हैं और जल्दी थक जाते हैं या फिर थोड़ी सी सीढ़ियां चढ़ते हैं तो आपकी सांस फूलने लगती है तो आप समझ जाएं कि आपके शरीर में खून की कमी है। अगर आपको कहीं चोट लग जाती है और आपके घाव जल्दी नहीं भरते तो ये भी शरीर में खून की कमी का सिम्टम है। वैसे तो डायबिटिक पेशेंट के घाव जल्दी नहीं भरते, पर अगर आपको कोई ऐसी बीमारी नहीं है पर फिर भी आपके घाव जल्दी नहीं भर रहे तो आप इसे नजरअंदाज न करें। इसके अलावा यदि आपके शरीर में अचानक से सूजन हो जाती है, खासकर आपके हाथों, पैरों या फेस में सूजन आ जाए तो ये भी खून की कमी का लक्षण है। अगर आपको ज्यादातर बॉडी पेन यानी बदन में दर्द की शिकायत रहती है, सुबह को उठते ही ऐसा महसूस होता है जैसे पूरा बदन दर्द से टूट रहा हो, तो आप समझ जाएं आपके शरीर में खून की कमी हो सकती है। चलिए अब हम बात करेंगे खून की कमी यानी अनीमिया को दूर कैसे करें। यानी मैं आपको कुछ ऐसे घरेलू उपचार बताऊंगी जिससे कि आप आसानी से शरीर में खून बढ़ा सकते हैं। दोस्तों, रोजाना जीरे के पानी का सेवन करें। जीरे में मौजूद आयरन अनीमिया को दूर करने में बेहद मददगार होता है और इसके साथ साथ इसका सेवन करने से थकान और तनाव की समस्या भी दूर होगी। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। सबसे पहले एक बर्तन में दो ग्लास पानी लें, फिर उसमें एक चम्मच जीरा डालें और फिर उस पानी को इतना उबालें कि पानी लगभग एक ग्लास हो जाए। अब आप पानी को छान कर सिप सिप करके आराम से पिएं, ये आपके लिए बहुत ही लाभदायक होगा। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया, विटामिन बी ट्वेल्व हमारे शरीर में रेड ब्लड सेल बनाने के लिए बहुत ही जरूरी होता है और खमीर युक्त चावल विटामिन बी ट्वेल्व की पूर्ति के लिए एक रामबाण इलाज है। तो आइए जानते हैं इसे बनाना कैसे है। इसके लिए आप चावल को खुले बर्तन में पकाएं। अब पकने के बाद ठंडा कर दें। फिर आवश्यकता अनुसार पके हुए चावल को एक गोल बर्तन में डालकर ऊपर से सादा पानी डाल दें। अब रात भर इसे 10 से 12 घंटे भिगो कर रख दें। अगले दिन सुबह इससे एक्स्ट्रा पानी निकालकर इसका सेवन करें। दोस्तों, इस प्रक्रिया से चावल में विटामिन बी ट्वेल्व भरपूर मात्रा में आ जाएगा और इसका रेगुलर सेवन करने से आपके शरीर में विटामिन बी ट्वेल्व की पूर्ति होगी, जिससे शरीर में खून बढ़ेगा। अब थर्ड रेमेडी है रोजाना चुकंदर के जूस का सेवन करें। फ्रेंड्स, चुकंदर को आयरन का बहुत ही अच्छा स्रोत माना जाता है, तो अगर आप नियमित रूप से एक ग्लास चुकंदर के जूस का सेवन करते हैं तो इससे आपके शरीर में खून की कमी दूर होगी। तो इसका जूस बनाने के लिए चुकंदर को जूसर में डालकर इसका रस निकाल लें। आप इसमें चाहें तो कुछ पुदीने की पत्तियां भी डाल सकते हैं। दोस्तों, बिलीव मी, अगर आप इस एक ग्लास जूस को डेली पीते हैं तो इससे शरीर में हीमोग्लोबिन बहुत जल्दी बढ़ता है। आप चाहें तो चुकंदर का सेवन सलाद के रूप में भी कर सकते हैं। चुकंदर के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन के लिए आप मेरे इस वीडियो को भी देख सकते हैं। इसके अलावा रोजाना वीट ग्रास जूस यानी गेहूं के जवारे का रस पिएं। जी हाँ, वीट ग्रास जूस को ग्रीन ब्लड भी कहा जाता है क्योंकि वीट ग्रास में vitamin A, vitamin B twelve, folic acid और आयरन भरपूर मात्रा में होता है, जो शरीर में ब्लड की कमी को दूर करता है। तो इसे बनाने के लिए आप एक मुट्ठी गेहूं का जवारा लें, तीन से चार गिलोय की छोटी लकड़ी लें और पाँच से छह तुलसी के पत्ते लें। इन सभी को मिक्सर में डालें और फिर एक ग्लास पानी को थोड़ा-थोड़ा करके डालें और इसे अच्छी तरह से पीस लें। अब इस जूस को छान कर इसका सेवन करें, ये आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होगा। इसके साथ-साथ विटामिन बी ट्वेल्व युक्त पदार्थों का सेवन करें, जैसे दूध, मक्खन, पनीर, टोफू, दही, सोया प्रोडक्ट्स जैसे सोयाबीन, सोया मिल्क आदि का सेवन करने से विटामिन बी ट्वेल्व की कमी दूर होती है। और दोस्तों, आयरन से भरपूर चीजों का सेवन करें। जी हाँ, आयरन से भरपूर ड्राई फ्रूट्स जैसे खजूर, बादाम, अखरोट और किशमिश को अपनी डाइट में जरूर शामिल करें। आप चाहें तो इन ड्राई फ्रूट्स को भिगो कर भी खा सकते हैं या फिर चाहें तो इन सभी ड्राई फ्रूट्स को दूध में डालकर इसका शेक बनाकर भी पी सकते हैं, ये भी आपके लिए बेनिफिशियल होगा। इसके अलावा फ्रूट्स जैसे अनार, एप्पल और बनाना में आयरन बहुत ही अच्छी मात्रा में होता है, तो इसे भी जरूर खाएं। और आयरन से भरपूर हरी पत्तेदार सब्जियां जैसे पालक, मेथी, चौलाई, सरसों साग, भथुआ और ब्रोकली को भी अपनी डाइट में शामिल करें। ये शरीर में हीमोग्लोबिन के लेवल को बढ़ाता है। इसके साथ साथ टमाटर, मटर, बीन्स और दालों में भी आयरन काफी अच्छी मात्रा में होता है, तो इसका भी सेवन करें। पर एक बात का ध्यान दें दोस्तों, अगर आपके शरीर में आयरन की डेफिशिएंसी है तो चाय और कॉफ़ी के सेवन से परहेज करें या बहुत कम सेवन करें। और फ्रेंड्स, अगर आपको भी खून की कमी के कोई लक्षण नजर आ रहे हों तो आप डॉक्टर से कंसल्ट कर तुरंत अपना ब्लड टेस्ट करवाएं। और दोस्तों, अनीमिया कोई बीमारी नहीं है, पर समय पर इसका ध्यान न दिया जाए तो इससे कई गंभीर बीमारियां भी हो सकती हैं, इसलिए इसे नजरअंदाज न करें। Okay, thank you friends, I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। इसी तरह के और भी जानकारी वाले Videos देखने के लिए मेरे चैनल Gyan- Videos को SUBSCRIBE करें जो कि बिल्कुल फ्री है, और बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें जिससे आपको लेटेस्ट Videos की जानकारी मिलती रहे। बाय फ्रेंड्स, जल्दी मिलते हैं नए Videos के साथ।